तो दोसे इस वीडियो के बारे में मैं सोच रहा थे तो मुझे लगा हम टाफ 5 की एक सीरीसी बना डाले हैं एलक्ट्रिक त्री विलर को लेकर सबसे पहले हम सबसे ज़्यादा रेंज देने वाली कारगो और आटो रिक्षाओं के बारे में बनाया फिर फैसंज़र डाटो रिक्षाओं के बारे में बनाया और इस वीडियो के अंदर हम टाफ 5 फीचरिस्टिक अलेक्ट्रिक अडो रिक्षा के बारे में जानने वाले हैं अगर आप पिछले 50 साल से 3-wheelers segment में एक ही design देखके बोर हो चुके हैं तो ये वीडियो को last तक जरूर देखना लेकिन उससे पहले शाबू उसमें आपका बहुत बहुत स्वागत है इसका सबसे बड़ा reason बड़ी company जो है अपना IC engine आटो रिक्षा sale कर रही थी electric revolution शुरू होने से पहले तो उसके manufacturing plant में मोटा खर्चा कर चुकी है company तो अभी नया design के साथ अगर आएगी तो नया plant लगाना पड़ेगा और नया plant के लिए भिर से नया खर्चा लग करना पड़ेगा तो इसी बज़े से पुराने जो design है उसी के अंदर motor और battery fit करके color change करके electric में launch कर रही है जैसे कि बजाज, TVS, PR जो, Mahendra के आटो रिक्षा हमें देखने को मिल रहे हैं लेकिन नये start-ups को ये सब दिक्कत नहीं आने वाली है market में जो कमी है 3-wheeler segment में उस कमी को पूरी करना के लिए नये start-ups अपने electric आटो रिक्षा ले के आ रहे हैं और इनका बड़ा manufacturing plant बगएरा नहीं है तो अभी ये नए design को ले के आने के चाहसे ज़्यादा रहते हैं और thanks to EV revolution जिसके वज़े से काफी ज़्यादा customization के option देखने को मिल रहे हैं electric 3-wheeler में designs के अलावा भी performance में नए start-ups काफी अच्छा performance प्रोवाइड कर रहे हैं electric आटो रिक्षा में तो नमबर 5 पे आती है exhaust motor के तरफ से ममोथ इस electric आटो रिक्षा को company ने 2023 आटो एक्सपो में reveal किया है और बताया है कि जुलाई 2023 के इसकी delivery देना शुरू करेंगे और 2025 तक 20 cities के अंदर इसको ले के आएंगे अगर इसकी design के बात की जाये तो काफी different design है और काफी difference approach दिया है company ने अभी तक हमने 3 wheeler segment पे sitting capacity 3 plus driver sitting capacity देखी है यानि वो और राल हमें 4 sitting capacity मिलती है एक आटो रिक्षा के अंदर लेकिन इसके अंदर पूरे total 12 sitting capacity मिल रही है और driver cabin के अंदर officially driver plus 2 sitting capacity दिया जा रहा है company के तरब से और इसके अलावा हर एक आटो रिक्षा के अंदर हम 3 wheels देखे हैं जिसके लिए हम 3 wheeler बताते हैं लेकिन इसके अंदर 6 wheels दिये गए हैं यानि ये एक तरह से electric 3 wheeler का mask में एक छोटी सी bus निकल कर आ रही है और design के अलावा भी इसके अंदर 50 km per hour की tow speed दी जा रही है और 110 km से 120 km का range इस electric आटो रिक्षा में मिल रहा है और company तो इसकी delivery 2023 जुलाई में की बात की हैं लेकिन तब से अभी तक इसका कोई भी नया information नहीं आया देखेंगे कब तक ये market में लेके आएगी लेकिन एक design के इसाफ़ से काफी नया खदम है काफी बड़ा खदम है हम 3 wheeler आटो रिक्षा की design तो changes expect कर रहे हैं लेकिन इतना बड़ा change expect नहीं किये थे और इसके साथ साथ number 4 पे आती है Dandera Electric के तरफ से अटुआ इसका launch September 2022 में ही हुआ था और company इस electric आटो रिक्षा को shark tank के अंदर भी लेके आई थी इसी साल में और अशनेर गोवर के तरफ से शायद इसको funding भी मिल चुका है और इस आटो रिक्षा की अगर design देखा जाये तो काफी unique design देखने को मिलती है as compared to regular आटो रिक्षा और सबसे बड़ा changes इस आटो रिक्षा के इसको रिक्षा के अलावा इस आटो रिक्षा के अंदर ड्रेवर क्याबिन में AC का भी option बताया गया है company के तरफ से और company ने जब launch की तो इसको cargo segment के लिए launch की है लेकिन बताया गया है कि future में ये एक passenger segment में भी इस आटो रिक्षा को लेके आने वाले हैं डिजाइन के लावा इसका performance देखा जाए तो 55 km पर आवर की toss पे इसके अंदर मिल रही है और 165 km से लेकर 300 km तक की इस आटो रिक्षा को आफर किया जा रहा है company के तरफ से और इस आटो रिक्षा की एक showroom प्राइस शुरू होती है 350,000 से और इसके अलावा नंबर 3 पर आती है ओमेगा सकी के तरफ से मौस ये ओमेगा सकी मोबिलेटी हर कैटेगरी में हर सेग्मेंट में घुश रहा है आप अगर लांग रेंज की बात की जाओ वहाँ पे भी इनकी आटो रिक्षा मौदू जाए 2023 से आटो एक्सपो में अगर हम इसके डिजाइन की बात की जाए तो इसके नाम की ज़रा ही ये भी दिखने में चुवा ही दिखता है और इसके रेर व्यू मिरर जो है वो वोलो बस के जो मिरर होते हैं उसी का इंस्परेशन लेकि इसके अंदर लगा है है और इसके अलावा इस एलेक्ट्रिक आटो रिक्षा में भी AC का ऑप्शन दे रहे हैं और क्लोजिंग डोर से कंपलेटली क्लोज होते हैं डोर से इसके और देखने में भी काफी फिचरेश्टिक देखने को मिल रही है ये एलेक्ट्रिक आटो रिक्षा वैसे इसका performance ज़्यादा reveal नहीं किया गया है, company के तरब से बस इसकी speed बताई है, 50 km per hour की, और बाकी इसकी specification अभी reveal होना बाकी है, यह prototype है, यह launch होगा, यह कब तक launch होगा, exactly company के तरब से अभी नहीं बताया है, और number 3 के बाद number 2 पे आती है, luxurious electric auto rickshaw noonam के तरब से, जब इसकी unveiling की थी, RD electric auto rickshaw के नाम से, लेकिन अच्छोली यह RD manufacturing नहीं करते ही है, no naam non-profit German Indian की start-up है, उन्होंने इस electric auto rickshaw को unveil किया था, इस electric auto rickshaw में RD के e-tron electric car के जो battery होती है, उनकी life खतम हो जाती है, तो उसको second life देकर इस auto rickshaw में इस्तेमाल करने के लिए, इस trivular की शुरुआत की और यह start-up ने electric trivular ही नहीं शुरु किये हैं, इन्होंने घर के inverter का भी service provide करते हैं, घर के batteries वगयरा भी provide किया जाता है इस company के तरफ से, तो इन्होंने एक नया approach लिया है electric trivular में, और इसकी unveiling 2022 जून में की थी, no naam ने, तो काफी ज़्यादा viral भी हो चुका था, लेकिन इसक यह hero surge के तरफ से S32, इस auto rikshah ने 3vular का definition ही change करके रखा है, इस auto rikshah को 2-in-1 के देशा इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन 2-in-1 3vular के अंदर नहीं category different होने वाली है, 2-wheeler category और 3-wheeler category दोनों के तरह इसको इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, और इस auto rikshah के लिए एक नया registration process भी शुर design में काफी सारी कमियां आ रहती है, लेकिन इस auto rikshah के अंदर कोई भी कमी देखने को नहीं मिलती है, अगर आप 3-wheeler के दर से استعمal करते हैं, तो कोई भी नहीं कहेगा कि इसके अंदर एक 2-wheeler छुपा है, अगर 2-wheeler इस्तेमाल करते हैं, तो कोई भी नहीं कहेगा कि इससे 3- ट्रिविलर चलने वाला है तो काफी अच्छे चेंजेस किये हैं कॉफी अच्छी डिजाइन भी दिये हैं इस आटो रिक्षा में और इस आटो रिक्षा को 2024 यानी इसी साल जनवरी में रिविल किया था और रिविल के बद ये कार्गो सेग्मेंट में अपना अलेक्टरिक मिलने वाली है और 11 kWh की बैटरी दी जा रही है और रिमूबल बैटरी दी जा रही है और बता जा रहा ही कि इसकी लांच इसी साल होने वाली है बाकि ये सबी आटो रिक्षा के ऊपर फुल डीटल के साथ आलरेडी वीडियो मौजुद है जिसकी लिंक आपको आइकार में मिल तो दोस्तो इन में से कौन सी आटो रिक्षा आपको पसंद आईए नीचे कमेंट करके जरूर बताना तो इमीद करता हूँ दोस्तो वीडियो पसंद आई ओगी अगर पसंद आई तो लायक और शेयर करना मत बूलिया और इसी तरह के उलक्री करक्षा के वीडियो के लिए चैनल के जरूर सब्क्वाइब करके रग लेना तो मिलते हैं एक और नई एलेक्ट्रिक आटो रिक्षा के वीडियो में अंतिल देन बाई बाई और सी यू सुन